हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Aditya Birla Sun Life dividend yields fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि यह जो mutual fund है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, यह कितने स्टार रेटिंग mutual fund है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस mutual fund के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें Aditya Birla Sun Life dividend yields fund direct growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो फिर आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को आगे क्या करेंगे। Aditya Birla Sun Life dividend yields fund direct growth ये एक इक्विटी mutual fund है जो कि डिविडेंड यील्ड्स कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफी हाई रिस्क mutual fund है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो चौवन पॉइंट आठ सात परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में सत्ताईस पॉइंट आठ दो परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो पाँच साल में सत्ताईस पॉइंट नौ छः परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है पंद्रह पॉइंट सात एक परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ डिस्कस किया यहाँ पे एक साल, तीन साल, पाँच साल, ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। एनएवी के ऊपर बात करें तो आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है पाँच सौ चौबीस रुपया इकहत्तर पैसा। रेटिंग की बात करें तो इसको किसी प्रकार का रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप एक सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है पंद्रह सौ इकसठ करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस mutual fund के अंदर कुछ पैसा जमा करते हैं तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और यहाँ पे ही मैं बात करूंगा कि अगर आप एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करते तो आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक अपना INVESTMENT स्टार्ट नहीं किया, स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो फिर आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप इस mutual fund में पाँच हजार रुपया पर मंथ जमा करते हैं तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हजार, आपको मिलता तिहत्तर हजार पाँच सौ उनसाठ रुपया, यानी कि एक साल में आपको एसआईपी के थ्रू बाईस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हजार, आपको मिलता दो लाख पंचानवे हजार छह सौ सत्रह रुपया, यानी कि तीन साल में आपको एसआईपी के थ्रू चौंसठ परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और अगर बात करें पाँच साल का तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता छह लाख सैंतालीस हजार पाँच सौ तिरसठ रुपया, यानी कि पाँच साल में आपको एसआईपी के थ्रू एक सौ पंद्रह परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता।
अब अगर बात करें कि इस mutual fund के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपए का लमसम करते हैं तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख चौवन हजार आठ सौ सत्तर रुपया होता, तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख आठ हजार आठ सौ बत्तीस रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख तैंतालीस हजार इकसठ रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल छियासठ स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है कॉल इंडिया लिमिटेड एनर्जी क्षेत्र, Infosys limited technology, NTPC limited energy, HDFC bank limited financial, CMS info system limited service, multi community exchange of India limited service, ITC limited consumer staples, Hero MotoCorp limited automobile, Bharat electronic limited capital goods, Tata consultancy service limited technology के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे है अंठानवे पॉइंट तीन और कैश पे है वन पॉइंट सात परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन की अगर बात करें तो अदर्स पे छब्बीस पॉइंट एक, एनर्जी पे बाईस पॉइंट आठ, फाइनेंशियल पे अठारह पॉइंट आठ, टेक्नोलॉजी पे तेरह पॉइंट तीन, सर्विस पे नौ पॉइंट नौ और कंज्यूमर स्टेप्स पे है नौ पॉइंट दो परसेंट। यानी कि अगर आप Aditya Birla Sun Life dividend yields fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इनके एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो अठारह पॉइंट जीरो चार और पीवी रेशियो तीन पॉइंट चार चार। अगर आप इस mutual fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आपको एक हज़ार रुपये का करना होगा और अगर आप एस I P के थ्रू अपना INVESTMENT करना चाहते हैं तो आप एक सौ रुपया से स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Aditya Birla Sun Life dividend yields का फंड रिटर्न, जो कि एक साल में चौवन पॉइंट नौ, तीन साल में सत्ताईस पॉइंट आठ, पाँच साल में अट्ठाईस और एनुअल है पंद्रह पॉइंट सात का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि equity dividend yields mutual fund का एक साल में उनचास पॉइंट उनचास परसेंट, तीन साल में चौबीस पॉइंट छः, पाँच साल में छब्बीस पॉइंट चार का है। तो यहाँ से देखेंगे ये mutual fund हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से कम रिटर्न दिया है और ये बात करें एक साल से पाँच साल के बीच में भी तो हमेशा ये टॉप फाइव में अपना जगह बना पा रहा है। तो अगर आप एक dividend yields mutual fund ढूंढ रहे हैं तो फिर ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना INVESTMENT कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एस I P या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। इनकी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो 1.40% का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा 90 दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको 20 परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में एक लाख पच्चीस हजार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे आपको 20 परसेंट का टैक्स पेमेंट करना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना है। अगर कोई इन्वेस्टर एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालता है और एक साल में एक लाख पच्चीस हजार का रिटर्न नहीं बनता है तो फिर इनको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट नहीं करना होगा। इनके fund house and investment objects की बात करें तो Aditya Birla Sun Life mutual fund total assist में इंडिया पे नंबर चार पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तीन लाख उनसाठ हजार पाँच सौ सैंतीस करोड़ का। Aditya Birla Sun Life dividend yields fund direct growth ये एक इक्विटी mutual fund है जो कि लॉन्च किया गया Aditya Birla Sun Life mutual fund की तरफ से। सत्यावार्ता मोहंती विनीत मालो अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तीन लाख उनसाठ हजार पाँच सौ सैंतीस करोड़ का और लेटेस्ट नबी है पाँच सौ चौबीस रुपये इकहत्तर पैसा। Aditya Birla Sun Life dividend yields fund direct growth ये एक काफी हाई रिस्क mutual fund है। इसमें मिनिमम एस I P amount एक सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम एक हजार रुपये का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा नब्बे दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसकी फंड बेंचमार्क है निफ्टी 500 टोटल रिटर्न इंडेक्स। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Aditya Birla Sun Life dividend yields fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।